Hello all of you, कल हमने क्वेश्चन नंबर टेन तक हुआ था। Now will start with question number eleven. Okay, तो देखिए journalise the following transaction in the books of Akshay. तो अपने को किसकी बुक्स में पूछा है बेटा? उसने अक्षय की बुक में पूछा है। तो अभी हम अपने आप को क्या मानेंगे कि अपन कौन है बेटा? अक्षय। ठीक है, तो अक्षय की बुक्स में अकाउंटिंग करना है। तो यहाँ पे देखेंगे आप ए से लेके एफ तक के छह ट्रांजेक्शन उसने दिए, छह पॉइंट, और वो इंडिपेंडेंट ट्रांजेक्शन है। तो अपने को एक एक को एक एक को पढ़ना और अक्षय की बुक में उसकी अकाउंटिंग एंट्री पास करना है। तो पहले आप हेडिंग दे दो, फिर अपन पढ़ते जाते और एंट्रीज पास करते जाएंगे बेटा। लिखो journal in the books of Akshay, in the books of Akshay. Okay okay ठीक है, अपने को इसकी बुक में जर्नल एंट्री पास करना है बेटा अक्षय की बुक में। Particulars, ledger folio, debit amount, credit amount. Okay okay, चलो ड्रॉ किए बेटा, एक पेज तो कम से कम लगेगा आपको। ठीक है, तो चलो ए पॉइंट मैं पढ़ रहा हूँ, उसके बाद अपन उसकी एंट्री पास करते जाएंगे। क्या कह रहा है बेटा A point? Our acceptance. Our acceptance का मतलब हमारा एक्सेप्टेंस, मतलब हमारे लिए क्या हुआ बेटा? Bills payable. Our acceptance to Matthew for rupees five thousand retired before due date, rebate allowed rupees ten. अभी क्या हुआ बेटा, हमारा बिल्स पेबल था तो हमने ड्यू डेट के पहले ही पे कर दी उसको और दस रुपए का रिबेट ले ली। तो बड़ा ही सिंपल है तो बेटा। ठीक है, यहाँ पे लिखो बिल्स पेबल अकाउंट डेबिट, पाँच हजार रुपये का बिल था, हमने डिस्चार्ज करे, पैसा पे करे बेटा टू कैश और बैंक अकाउंट, कितना? फोर थाउजेंड नाइन नाइन्टी, दस रुपये का रिबेट मिल गया हमें, to rebate account ten. Being, ठीक है, being bill retired before due date, bill retired before due date, इसलिए दस रुपए का रिबेट मिला अपने को। ठीक है, उसको डिस्काउंट भी लिख सकते हैं अपन।
अब आते बेटा बी पॉइंट पे, देखते बी हमसे क्या कह रहा है बेटा, ठीक है, ओके। नाउ बी पॉइंट वो कहता है Saurabh acceptance for rupees four hundred renew for a further period of three month, interest charge at rupees, यहाँ पे सॉरी not at fifteen percent, not rupees, at fifteen percent बेटा। अब सौरभ का एक्सेप्टेंस, अपन तो सौरभ नहीं है ना बेटा, अपन तो अक्षय है, इसको देखो हाईलाइट कर रखा अपन तो अक्षय बेटा, तो सौरभ का एक्सेप्टेंस है, तो सौरभ का एक्सेप्टेंस है बेटा, तो उसके लिए बिल्स पेबल है, तो हमारे लिए क्या होगा फिर बिल्स रिसीवेबल। हमारे लिए बिल्स रिसीवेबल तो इसको रिन्यू करें, तो रिन्यू करते तो आपको पता है बेटा क्या करना है, कैंसलेशन ऑफ ओल्ड बिल करना है, इसमें पार्ट पेमेंट है नहीं, फिर इंटरेस्ट की एंट्री पास करना रहेगा और फिर न्यू बिल की। तो हमारे लिए बिल्स रिसीवेबल है, सौरभ के लिए एक्सेप्टेंस है, अपन कौन है बेटा अक्षय, तो उसके लिए पेबल है, अपने लिए रिसीवेबल बेटा। तो यहाँ पे लिखेंगे सेकेंड अपना बेसिकली रिन्यूअल का केस है, तो मैं हेडिंग दे देता हूँ रिन्यूअल ऑफ our, ऐसे लिख देता हूँ बिल्स रिसीवेबल। अब एक एक करके मैं यहाँ पे लिखते जाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले उसमें आएगा कैंसलेशन ऑफ ओल्ड बिल, ठीक है, एंट्रीज ही पास करता हूँ, फिर नरेशन में मैं बता दूंगा बेटा, ठीक है। चलो लिखो कैंसलेशन ऑफ ओल्ड बिल। तो बेटा आपने जब भी पहले बिल ड्रॉ की तो आपने एंट्री पास करेंगे bills receivable account debited to, क्या नाम है उसका, नाम दिया bills receivable account debited to बेटा सौरभ अकाउंट। अब उसका सौरभ ही ना, हाँ सौरभ, अब उसको रिवर्स करना है बेटा, बिल्स रिसीवेबल टू सौरभ, अब रिवर्स करो, Saurabh account debit, Saurabh account debit to bills receivable account, to bills receivable account, ठीक है। कितने का है बेटा, फोर हंड्रेड रुपीज का। तो कैंसलेशन ऑफ ओल्ड बिल मैं लिख देता हूँ नरेशन में, being cancellation of old bill, new bill बनाना है तो पुराने को cancellation of old bill, new bill बनाना है बेटा तो पुराने वाले को क्या करना रहता है हमको, कैंसिल करना रहता है। अब इसके अलावा अब वो वक्त मांग रहा है ना, बाद में देंगे अपने को, डेट्स तो नहीं दिए लेकिन वो इंटरेस्ट ले रहा है बेटा। अब उसने बोला कि इंटरेस्ट पंद्रह परसेंट से, तो हमको उससे इंटरेस्ट लेना है, राइट टू रिसीव। तो इसमें सेकेंड एंट्री पास हो जाएंगी बेटा आपकी यहाँ पे, सौरभ अकाउंट डेबिट, इंटरेस्ट हमारे लिए इनकम है तो to interest account, being interest, interest due. अब इसका कैलकुलेशन मैं यहीं पे कर देता हूँ बेटा, ठीक है। कैलकुलेशन देखो इसका, चार सौ रुपये है बेटा, उसको कितने परसेंट बोला उसने, पंद्रह परसेंट तीन महीने के लिए। करो कैलकुलेट, बताओ मेरे को कितना आ रहा है, करो calculate. Four hundred multiply by fifteen percent for three month, how much, पंद्रह रुपये, तो ये आ गया आपका फिफ्टीन, ठीक है। अब न्यू बिल बनाना है तो न्यू बिल अब आपको पता है सब बेटा, न्यू बिल कितने का बनेगा, मतलब चार सौ के चार सौ पंद्रह, चार सौ पंद्रह का। तो यहाँ पे थर्ड पार्ट ओके, तो थर्ड पार्ट उसमें बी का ही थर्ड, तो new bill, bills receivable account debit, account debit 415 to Saurabh account, Saurabh account 415, being, being new bill drawn, ठीक है, डन। तो यहाँ पे हमारा सेकेंड बी वाला पार्ट भी खत्म होता है बेटा। तो पहले cancellation of old bill, interest और फिर न्यू बिल बेटा। अब उसके बाद देखो क्या कह रहा है सी पॉइंट में, आवर एक्सेप्टेंस, आवर एक्सेप्टेंस मतलब हमारे लिए बिल्स पेबल है, किसी और का नहीं, हमारा अक्षय का। Our acceptance to Paresh for rupees 800 renew for 3 month. अब हमारे लिए बिल्स, ये क्या है बेटा, हमारे आवर एक्सेप्ट, हमारे लिए बिल्स पेबल है बेटा। तो रिन्यू करा इसने for 3 months on the condition that rupees 200 is paid in cash immediately and remaining balance to carry interest at 12%, ठीक है। अभी क्या कह रहा है बेटा, रिन्यू, हाँ, आवर एक्सेप्टेंस मतलब हमारे लिए बिल्स पेबल है, तो यहाँ पे क्या रिन्यूअल ऑफ बिल है, लेकिन यहाँ पे बिल्स पेबल है, मैं ऐसे लिख देता हूँ renewal of our bills payable वाला केस है। अब इसमें फिर वही तीन एंट्री, इसमें वो भी है पार्ट पेमेंट भी, तो चार एंट्री आएंगी। तो बेटा कैंसिल करेंगे तो आपने जब बिल पहले एक्सेप्ट किया एंट्री पास की, बेटा नाम दिया है किसी का, हाँ परेश दिया है, तो अपन एंट्री पास करेंगे Paresh account debit to bills payable. Now will reverse entry, bills payable account debit to Paresh, bills payable account debit, bills payable account debit कितने का, 800 का ना, yes, bills payable account debit 800 to Paresh account, to Paresh account 800 being cancellation of old bill, cancellation of old bill. अब क्या होगा बेटा, उसके बाद पार्ट पेमेंट करा इसने, कितनी पार्ट पेमेंट करा, 200 रुपए की, तो अपन ने पे करे बेटा, किसको पे करे, परेश, तो Paresh account debited to cash account, okay, Paresh account debit 200 to cash account, to cash account being part payment, part payment paid, ठीक है। अब इंटरेस्ट बेटा हमको देना है, इंटरेस्ट अब बिल्स पेबल, तो इंटरेस्ट अब हमारे लिए क्या है बेटा, यहाँ पे एक्सपेंस है, तो अपन इसको डेबिट करेंगे। अब इंटरेस्ट बताओ 800 पे कैलकुलेट करूं कि 400 की 600 पे, बोलो। इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट, कमेंट में लिखो इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट, बताओ इंटरेस्ट किस पे कैलकुलेट करूं, 800 पे कि 600 पे? इंटरेस्ट अकाउंट डेबिट हमारे लिए एक्सपेंस, हमको किसको देना है, परेश को, तो टू परेश अकाउंट।
अब इसको कैलकुलेट कर लो बेटा, यहाँ पे 600, क्यों 600 कितने परसेंट है, 12%। कितने महीने का बिल है वो, 3 मंथ्स, ठीक है, 12% 3 महीने। 600 क्यों लिया बताओ मेरे को यार, ठीक है, ये आ गया 18। 600 क्यों लिया बेटा, सॉरी नॉट 180, 18 रुपये बस इसीलिए लिया क्योंकि वो आपने 800 में से तो 200 पे कर दिए थे ना, ये समझाने लिख रहा हूँ ऐसा, 800 में तो 200 पे कर दिए बेटा, ठीक है। अब न्यू बिल कितने का बनेगा बेटा जो हम एक्सेप्ट करेंगे, 800 में से 200 पे कर दिए तो 600 बचे, वो 600 और ये 18, तो 618 का न्यू बिल। उसके नीचे आपने लिखना बेटा फोर्थ, ओके फोर्थ, ओके फोर्थ आपने लिखना बेटा, यहाँ पे एंट्री पास होगी हमारी, परेश अकाउंट डेबिट, परेश को देंगे ना अपन वो बिल एक्सेप्ट करके, परेश अकाउंट डेबिट 618, 618 समझा ना क्या, 600 बिल का बचा और 18 रुपए किसका बेटा यहाँ पे इंटरेस्ट का, पर नहीं हाँ इंटरेस्ट का, Paresh account debit to bills payable, new bill बनाया आपने, बिल्स पेबल अकाउंट, यहाँ, यहाँ लिख लेना being interest due bills payable account, ठीक है। ये हो गया आपका, कितना हो जाएगा 618, बीइंग रिन्यूड न्यू बिल, ऐसे लिखो बीइंग रिन्यूड बिल एक्सेप्टेड, ठीक है, नया रिन्यूड बिल आया। ए बी सी हो गया अपना, अब डी पे आते बेटा अपन, ठीक है। चलो देखते हैं डी पॉइंट क्या कह रहे हैं, समझ में आ रहा है बेटा, सिंपल है आपको, ये आपने सारी एंट्रीज पहले कर चुके हैं, अभी एक ही क्वेश्चन में हर तरह का आ रहा है, बिल्स रिसीवेबल भी है, पेबल भी है, ठीक है। अक्षय अपना एंटिटी, उसके हिसाब से सोचना है। अब देखो डी पॉइंट क्या करे, Sameer promissory note for rupees seven hundred, तो समीर का प्रोमिसरी नोट जो उसने हमको दिया कितने का बेटा, 700 रुपए का, which we had endorse in favour of Pramod. तो आप समीर हो, मैं अक्षय और यहाँ पे प्रमोद है, तो आपने कोई बिल दिए थे तो मैंने <clears throat> प्रॉमिस किए थे, मेरे लिए बिल्स रिसीवेबल था, तो मैंने उसको एंडोर्स कर दिया था इन फेवर ऑफ बेटा प्रमोद। अब क्या हुआ कि वो एंडोर्स किए थे, ठीक है, प्रमोद पेड रुपीस, पहले से उसका एंडोर्स की एंट्री पास करता हूँ, फिर एज नोटिस डिसऑनर हो गया ना वो। अच्छा अब अच्छे से समझना बेटा, गड़बड़ नहीं करना है यहाँ पे, ठीक है। तो अब सिर्फ अपने को एंडोर डिसऑनर की एंट्री पास यहाँ से करना है। तो आप समीर हो, मैं अक्षय हूँ, यहाँ प्रमोद है बेटा। तो मुझे आपसे, मुझे आपसे क्या करना था बेटा, लेना था बेटा, जो बिल मेरे पास आया और ये बिल मैंने एंडोर्स कर दिया था बेटा। अब मैं तो निश्चिंत था कि भाई ये जाओ प्रमोद, मैच्योरिटी डेट पे तुम चले जाना, आ, सौर-, समीर के पास, समीर विल पे यू।
मैं तो निश्चिंत था, लेकिन पता चला कि आपने डिसऑनर कर दी। तो वो मेरे पास आए दौड़े दौड़े समीर, समीर ने क्या, प्रमोद मेरे पास आए, बोले सर समीर ने तो बिल डिसऑनर कर दिया, तो मेरे को समीर से लेना है और प्रमोद को देना है बेटा, समीर से लेना है बेटा और प्रमोद को बेटा देना है। तो what entry I will pass, Sameer account debited to Pramod account. Sameer से लेना इंक्रीज इन एसेट, प्रमोद को देना इंक्रीज इन लायबिलिटी। तो entry will be Sameer account debited to Pramod account बेटा, increase in asset debit, increase in liability credit. So Sameer account, कुछ बच्चे कहते हैं सर आप ऐसी एंट्री क्यों नहीं पास कर देते, Sameer account debit to bills receivable को। अरे यार कैसी बात करते हो, एंडोर्स किए बेटा, तो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट ऑलरेडी क्लोज हो चुका है ना, पहले रिटेन रहता तो टू बिल्स रिसीवेबल आता था यहाँ पे कैंसलेशन के वक्त। समीर अकाउंट डेबिट कितना बेटा, कितना था वो, अच्छा नोटिंग चार्जेस भी ध्यान से सुनो बेटा। अब क्या हुआ यहाँ पे कि Pramod paid rupees ten as noting charges. अभी क्या हुआ इतना कि भाई मेरे को समीर से सात सौ रुपये नहीं लेना जो बिल के सात सौ रुपये थे, उसके अलावा मेरे को दस रुपए भी लेना है। क्यों दस रुपए लेना, नोटिंग चार्जेस है, तो प्रमोद ने पे किया है, तो प्रमोद वो एक्सपेंस बेयर नहीं करेंगे, समीर करेंगे, क्योंकि समीर ड्रॉ है। समीर से हमको सात सौ नहीं सात सौ दस रुपए लेना है बेटा। तो आप एंट्री पास होगी Sameer account debit seven hundred and ten, Sameer account debit seven hundred and ten to Pramod account seven hundred and ten. Okay, narration लिखो, being being endorsed bill dishonored and noting charges will also be will I mean, noting charges also be recovered from from क्या नाम है उसका, समीर। उसके बाद आओ बेटा सेकेंड पॉइंट पे, देखो सेकेंड पॉइंट क्या कह रहा है बेटा, मतलब उसी में डी में और कुछ भी कह रहा है हमसे। वी पे प्रमोद बाय चेक। अब प्रमोद बोला यार समीर ने तो धोखा दे दिया, बिल डिसऑनर हो गया, तो मैंने बोला कि ठीक है हम तुमको पे करते बाय चेक। तो समीर को अपने को पे कितना, प्रमोद को पे कितने करना है, सात सौ दस बेटा, ठीक है। And except from except from तो तो बाद में करता हूँ, पहले यहाँ समीर को इसको पे करो, प्रमोद, प्रमोद अकाउंट डेबिट सात सौ दस टू बैंक अकाउंट सात सौ दस, being amount paid to Pramod, तो उसको तो पे करना पड़ेगा, पेड टू प्रमोद को तो करना पड़ेगा ना बेटा। अभी समीर से अपन हिसाब किताब करते, समीर से लेना था प्रमोद को देना था, तो प्रमोद को तो दे दिए, अभी समीर से हिसाब किताब अपन करेंगे बेटा, ठीक है। क्या कहता है देखो आगे हमसे, accept from Sameer another bill for the amount due plus. अब उससे अनादर बिल अपन ले रहे, लेकिन ड्यू प्लस इंटरेस्ट, लेकिन वो साथ में क्या बोल रहा है बेटा, इंटरेस्ट बोल रहा है। तो इंटरेस्ट की पहले एंट्री, आप बोलेंगे sir cancellation of old bill करो ना, तो cancellation of old bill already हो चुका है, एंडोर्स का कैंसिल हो गया है, ठीक है। समीर अकाउंट डेबिटेड टू बेटा प्रमोद अकाउंट। आप बोलेंगे सर बिल्स रिसीवेबल नहीं दिख रहा, फिर डांट खाऊंगे ऐसा बोलोगे तो। एंडोर्स के बिल केस में बताया आपको पहले भी कि बिल्स रिसीवेबल नहीं आएगा यहाँ पे, क्यों नहीं आएगा, बिल्स रिसीवेबल एंडोर्स करते वक्त ही क्लोज हो गया था, ठीक है। अब यहाँ पे इंटरेस्ट की एंट्री पास आएंगे, हमको बेटा इंटरेस्ट मिलेगा, यस नहीं हमको इंटरेस्ट, एक सेकेंड कितना इंटरेस्ट है वो, हाँ हमको इंटरेस्ट मिलेगा बेटा, ठीक है। न्यू बिल वो हमको बोल रहा है, तो हमको किससे लेना है बेटा, समीर से लेना, तो समीर अकाउंट डेबिट अमाउंट दिया ना वहां पे, कितना दिया है पंद्रह रुपए, समीर से लेना है कितना, इंटरेस्ट टू इंटरेस्ट अकाउंट पंद्रह, बीइंग इंटरेस्ट ड्यू। अब आप मेरे को बताओ नया बिल कितने का बनेगा, नया बिल बताओ कितने का बनेगा, सात सौ दस के सात सौ पच्चीस। समीर से बेटा अपने को ये तो लेना ही था सात सौ दस रुपये और ये इंटरेस्ट के पंद्रह रुपये, तो नया बिल कितने का बनेगा सात सौ पच्चीस का। प्रमोद को जो देना था वो अपन ने प्रमोद को यहाँ पर दे दिए बेटा, ठीक है। तो चलो अब अपन समीर को सॉरी अब नया बिल आएगा तो नया बिल कितने रहेगा सात सौ पच्चीस, सात सौ दस प्लस पंद्रह, प्रमोद को जो देना था वो दे दिए बेटा हमने, ठीक है। थर्ड हुआ उसी में डी में fourth entry, bills receivable account debit सात सौ दस और वो इंटरेस्ट वाले पंद्रह, सात सौ पच्चीस टू समीर, किसने दिया अपने को, समीर ने, to Sameer account being new bill drawn. Okay, की पॉइंट पे आ जाओ, ठीक है। तो ये हमारा पॉइंट भी यहाँ पे डी वाला पॉइंट खत्म हो गया। Okay, <clears throat> now come to please point number E बेटा, क्या कह रहा हम सो point E, our promissory note for rupees five, our promissory note मतलब हमने किसी को प्रॉमिस करे बेटा, तो हमारे लिए क्या है ये बिल्स पेबल है बेटा, ठीक है। Our promissory note of for rupees five hundred in favour of Amin return unpaid due to lack of instruction to the bank. अब क्या हुआ बेटा कि अब अपन ने मतलब हमारे लिए बिल्स पेबल था, तो मैं आपके लिए बिल्स रिसीवेबल है सपोज, तो आप अमीन हो तो मैंने आपको दिया था, वो आपके लिए बिल्स रिसीवेबल था, लेकिन आपने क्या हुआ कि मैंने बोला ठीक है, तो जब ड्यू डेट पे आई तो आपने मेरे बैंक में जब जमा कराए तो वो अनपेड हो गया। अनपेड क्यों हुआ बेटा, क्योंकि due to lack of instruction to the bank, कोई इंस्ट्रक्शन बैंक को नहीं दिए थे, या साइन गलत, कोई वजह से वो क्या हो गया बेटा आपका वो डिसऑनर हो गया। तो Amin claim rupees five hundred and which we pay by cheque. तो अमीन ने कितना क्लेम करा बेटा अपने को पाँच सौ दस, क्यों, मे बी वो दस रुपये नोटिंग चार्जेस होगा, ये बैंक यहाँ पे ज्यादा ऐसा लग रहा है कि lack of instruction to the bank, तो कोई इंस्ट्रक्शन बैंक को नहीं दी गई थी या प्रॉपर इन्फॉर्मेशन नहीं दी, तो हो सकता है बैंक ने कभी डिसऑनर होता है तो बैंक भी चार्जेस लगाता है। कभी लाइफ में ऐसा होना आपके साथ, कभी कोई आपका चेक अगर डिसऑनर हो गया तो बैंक चार्जेस लगाता है। तो आप इसको नोटिंग चार्जेस से अच्छा आप ये बोल सकते हो कि दस रुपये जो ज़्यादा बोल रहा है that may be due to bank charge. सब अच्छे समझना, हमारे लिए बिल्स पेबल था, डिसऑनर भी हमारे वजह से हुआ, तो ये जो चार्जेस लगे दस रुपये वो हमको ही बेयर करना है बेटा। अब अच्छे से समझना, अनपेड हुआ बेटा, यहाँ पे ई पॉइंट अनपेड हुआ बेटा, यहाँ पे लिख लो पहले बिल्स पेबल डिसऑनर्ड हुआ, हमारे लिए एक्सेप्टेंस था तो बिल्स पेबल था बेटा, बिल्स पेबल डिसऑनर्ड, ठीक है। अब बिल्स पेबल डिसऑनर्ड क्या क्या हुआ बेटा यहाँ पे, तो बिल्स पेबल हमने पहले के एंट्री पास कर Amin account debited to bills payable, अब उसको अपने को रिवर्स कर देना है, अमीन ही नाम है ना मैं, हाँ ठीक है, तो यहाँ पे एंट्री पास होगी रिवर्स, डिसऑनर हुआ, bills payable account debit, bills payable account debit, हाँ पाँच सौ का था टू अमीन अकाउंट। इसको कंबाइन एंट्री भी कर सकता हूँ चार्जेस की, मैं उसको अलग से बताऊंगा, लेकिन पाँच सौ रुपये उसको कैंसिल किया आपने, बीइंग बिल डिसऑनर्ड। अब क्या हुआ बेटा यहाँ पे कि भाई उसने तो मांगा पाँच सौ दस, अपन बोल रहे कि अमीन को हमने क्रेडिट करे पाँच सौ से, तो हमको पाँच सौ तो देना है बेटा, इसके अलावा दस रुपये भी देना है, तो दस रुपये का है क्यों, नोटिंग चार्जेस भी हो सकते हैं या बैंक चार्जेस भी हो सकते हैं। तो मेरे को यहाँ पे बैंक चार्जेस ज़्यादा लगता है चांसेस, क्योंकि वो बैंक को इंस्ट्रक्शन हमने नहीं दी तो उसमें कुछ गलती हुई है। तो यहाँ पे लिखो आप बैंक चार्जेस लिख दो, बैंक चार्जेस अकाउंट डेबिट, जो हमको देना है बेटा, किसको देखना है, बैंक चार्जेस हमारे लिए एक्सपेंस है, वो हमको अमीन को देना है, क्योंकि अमीन पाँच सौ दस रुपये हमारे बैंक अकाउंट से नहीं कटे बेटा, समझो बेटा। या ये क्या यहाँ पे कह रहा है कि अमीन से, अमीन डिसऑनर हुआ बेटा, तो अमीन को हमको वो पाँच सौ दस मांग रहा है, क्योंकि उसके अकाउंट से पाँच, उसको, उसको दस रुपये कोई खर्चा आया होगा, maybe due to bank charges, ठीक है, जो भी खर्चा हो या नोटिंग चार्जेस जो भी, तो बैंक चार्जेस अकाउंट डेबिट, मगर बेयर तो हमको करना है, हम क्या है बेटा यहाँ पे ड्रॉई है, तो बैंक चार्जेस अकाउंट डेबिट किसको देना है हमको, अमीन को देना है, तो आप बोलेंगे टू अमीन अकाउंट। अब यहाँ पे टू कैश अकाउंट क्यों नहीं किया, थोड़ा आप अपना दिमाग भी रखना बेटा, एक मैं पहले लिख लूँ मैं, बीइंग बैंक चार्जेस ड्यू, क्यों बेटा अपन अमीन को दे रहे हैं, क्योंकि अमीन डिमांड कर रहा है, मतलब अमीन डिमांड कर रहा है पाँच सौ दस रुपए। यहाँ पे क्या बोला उसने कि अमीन डिमांड कर रहा है, अमीन क्लेम फाइव हंड्रेड एंड टेन रुपीज बेटा, वो क्लेम कर रहा है, मतलब उसको हमें उसको देना है दस रुपए ज्यादा, तो उसको कहीं लगे होंगे तो मोस्ट प्रोबेबली बैंक चार्जेस, लेकिन उसके लिए बैंक चार्जेस नहीं है, वो हमारे लिए। क्यों हमारे लिए बेटा बैंक चार्जेस, क्योंकि हम ड्रॉई, हमारी वजह से वो डिसऑनर हुआ, तो इसलिए हमारी बुक्स में बैंक चार्जेस के नाम से मैंने पे नहीं किया, इसलिए टू कैश नहीं आ रहा बेटा, वो अमीन को पे, हमें अमीन को देना है, liable to pay, increase in liability, that's why to Amin account, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ बेटा, यहाँ पे कुछ कह रहा है हमसे आगे, फिर वो कहता है which we have pay by cheque, उसको अपन ने पेमेंट भी कर दिए बेटा यहाँ पे, ठीक है, तो पेड करे तो अमीन अकाउंट डेबिट, कितना पे करे, पाँच सौ दस रुपये टू बैंक अकाउंट, पाँच सौ दस being paid to him by cheque, being paid to him by cheque. ये भी यहाँ पे बेटा खत्म होता है, ई पॉइंट। ओके ओके डन। तो ई पॉइंट भी हमारा यहाँ पे खत्म होता है। अब उसके बाद किस पे आएंगे बेटा अपन, नेक्स्ट पॉइंट अपना लास्ट पॉइंट इस क्वेश्चन का। एक सेकंड, स्पेस नहीं है, कोई बात नहीं, एक सेकेंड, ठीक है, ये इलेवन है, ठीक है। अब इसके आगे आपने लिखना नेक्स्ट पॉइंट, ठीक है, लास्ट पॉइंट एफ। क्या कह रहा है बेटा एफ पॉइंट में हमको आखिरी में, वो कहते हैं कि अवर प्रोमिसरी नोट, ध्यान से अवर प्रोमिसरी नोट मतलब बेटा हमारे लिए bills payable, our promissory note for rupees five hundred in favour of Jignesh settle by sending him Tina's acceptance. ये वही वाला है बेटा जो अभी पिछले क्वेश्चन में कराया था, ये नहीं कराया था यहाँ पे आपको एक से आया ये वाला, ये वाला है। क्या मतलब हो मैं बताता हूँ आपको। Bills payable to bills receivable क्या हो रहा है बेटा, उसका मतलब क्या हो रहा है क्वेश्चन का, वो आपसे कह रहा है कि our promissory note for rupees five hundred in favour of Jignesh, हमको जिग्नेश को देना था जो बिल्स पेबल था वो हमने सेटल करे, जिग्नेश को जो हमको देना था सेटल करे जो टीना's एक्सेप्टेंस, मतलब टीना का एक्सेप्टेंस था तो हमारे लिए रिसीवेबल था, टीना के लिए पेबल था। तो जो टीना से मेरे को लेना था रिसीवेबल और जिग्नेश को देना था पेबल, तो जिग्नेश को जो देना था उसको मैंने जो रिसीवेबल मेरे पास था वो उसको दे दिया, समझ रहे हो। तो आपसे लेना था तो मेरे पास है bills receivable account debit to Tina, मेरे पास रखा हुआ है कि बिल्स रिसीवेबल, मेरे को जिग्नेश को देना है तो उसके लिए बिल्स पेबल पहले से एंट्री पास किया, अब डिस्चार्ज करा, bills payable account debit to cash करता अगर कैश पे करता, मैंने कैश तो पे नहीं किया बेटा, मैंने उसको बिल दिया, तो कौन सा बिल दिया जो दूसरा मेरे पास बिल्स रिसीवेबल था, तो entry will be bills payable account debited to bills receivable account, bills payable account debit पाँच सौ रुपये टू बिल्स रिसीवेबल अकाउंट। इसको समझे ना, कल भी आया था बेटा प्रीवियस सेशन में, ठीक है। Being bills payable settled by giving bills receivable, being bills payable settled by giving bills receivable. Okay, तो क्वेश्चन इंटरेस्टिंग होता है, हर तरह की चीजें आती है बेटा, हम उसको सोचते और किस तरीके से करना है, अलग अलग सिचुएशन रहती है उसको देख के हमको करना रहता है बेटा, ठीक है। तो आपने देखिए इसी क्वेश्चन में बिल्स पेबल भी आया, रिसीवेबल भी आया, रिन्यू भी हुआ, हर तरह के आते, ठीक है। तो ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी ठीक है, अच्छे हम हर तरह के क्वेश्चन करें, कोई चांस नहीं, जैसा क्वेश्चन है एग्जाम में आप इजीली कर लो बेटा, ठीक है। Now I am coming to question number ट्वेल्व पे मैं आ रहा हूँ बेटा, उसको अच्छे से थोड़ा सा समझेंगे। दिख रहा तो बहुत छोटा है बेटा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व दिख तो बहुत छोटा रहा है। Pass journal entries for the following bill in each parties book. Each party मतलब जितनी भी पार्टीज है। अब ईच पार्टी देखते हैं अपन कितनी पार्टीज है, अब समझना। अब उसने अपने को draft of bills of exchange दिया है। अब देखो कितना इंटरेस्टिंग है, इसको देख के अपने को क्या करना है बेटा, जर्नल एंट्री पास करना है वो बोलना। अब देखो समझते हैं अपन क्या है इसमें। देखो अपन ने बी को बिल दिए, बी को बिल दिए, तो बी कौन है यहाँ पे, बी है यहाँ पे ड्रॉई। किसने साइन किया, ए ने, ड्रॉर। अब इसने बोला क्या बेटा, पे रुपीज टेन थाउजेंड, अपन ने बिल ड्रॉ करके उस बी ने एक्सेप्ट भी कर लिया बेटा इसको, ठीक है। Pay rupees ten thousand after three month to C, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है बेटा। तो यहाँ पे जो तीन पार्टी आ रही है अपन ने ऑर्डर में क्या लिखी, एक तो पार्टी है बी, एक पार्टी है सी और एक पार्टी बी, एक है बी, एक है ए और एक है सी। तो अभी क्या हुआ यहाँ पे समझो, मैं हूं यहाँ पे ए, बहुत अच्छे से समझना है क्वेश्चन, ट्रिकी नहीं है बेटा, ट्रिकी नहीं है, लेकिन अभी एंट्रीज में घूमने की बहुत ज्यादा चांस है, कंफ्यूज है, लेकिन होना नहीं, आपको आसानी से बैकग्राउंड को लिंक करते हुए बताऊंगा, आपको कैच कर लोगे, समझ जाएगा। मगर अभी कॉन्सेंट्रेशन लेवल हाई रखना बेटा। मैंने कहा कि बेटा मैंने बी को, आप बी हो मैं हूं, मैंने आपको ऑर्डर किया, तो मैं ड्रॉ और आप ड्रॉ, मैंने अपने बिल, बिल फैक्चर ड्राफ्ट किया और आपको बोला कि आपको दस हजार रुपए का बिल है बेटा, वो किसको देना है आपको, सी को। Pay rupees ten thousand after three month to C, to C और is order for the value receive. तो सी को देने के लिए कह रहा हूं मैं यहाँ पे, ठीक है, अपन कर सकते हैं ऐसा। अब तीन पार्टी, तीनों की बुक्स में अपने को एंट्री पास करना है। मैं एंट्रीज बताता हूँ, लेकिन पहले तो आप ऐसे लिख लो बेटा, ठीक है, आप उसको पहले इस तरीके से लिख लो, कैसे बताओ स्पेस कम ना हो, ठीक है। यहाँ पे लिखो, डेट्स भी लिखे, यहाँ पे डेट दी है ना क्वेश्चन में, एक सेकेंड रुकना, डेट वेट कुछ नहीं है, दो चार बीस, ठीक है बेटा, ठीक है, कोई बात नहीं, अच्छे से बनाइए, मज़ा आएगा। रुको पहले देख लो मैं कैसे ड्रॉ, ज़्यादा नहीं है, सात आठ लाइन का ड्रॉ करना, और मज़ा आएगा आपको इसमें, ठीक है। तीन पार्टी, एक मिनट पहले देख लो, एक कॉलम ना बेटा डेट का रखा मैंने, ये डेट का कॉलम है, ये books of A, books of B, books of C. देखो बेटा ऐसे एडवांस क्वेश्चन अपन कर रहे हैं, तो देखो अपन ऐसा नहीं कि काम चलाओ काम नहीं कि थोड़ा थोड़ा पढ़ लो ऊपर ऊपर, नहीं, अपने को तो एक्सपर्ट बनना है, तो इस तरीके से एडवांस क्वेश्चन भी करना। कुछ एडवांस रहते नहीं है, फाउंडेशन लेवल पे एडवांस बोलते हैं इसको, कुछ रहता नहीं उसमें, कंसेप्ट समझोगे सारी चीज़ हो जाएंगी, ठीक है। अब ना एक हुआ बेटा डेट आपको कह रहा है दो चार दो हज़ार बीस, ये तारीख की बात है बेटा। अब अच्छे से समझना दो चार दो हज़ार बीस की, मगर कैसा होगा बेटा, मेरे को ये बहुत ज़रूरी है इस क्वेश्चन पे कि आपको ये पॉइंट समझाऊं, मैं डायरेक्ट इस पे एंट्री पास करूं, उसके पहले थोड़ा बैकग्राउंड में ले जाना ज़रूरी है। किसमें ले जाना ज़रूरी है आपको? बैकग्राउंड में ले जाना ज़रूरी। तो क्वेश्चन यहीं से शुरू हो रहा है, लेकिन अपन थोड़ा इतिहास में जाना ज़रूरी है बेटा, ठीक है। अब मेरे को अच्छे से समझना, मैं ऊपर में यहाँ पे यार मैंने थोड़ा नीचे से शुरू करना था क्वेश्चन, ठीक है, चलिए कोई बात नहीं, मैं कलर चेंज ऊपर आपने मत करना, मैं अभी पहले मेरी सुन लो, इतिहास की बात कर रहा हूँ मैं, वो इतिहास को समझ लो बेटा आप यहाँ पे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, ठीक है, अच्छे समझते हैं अपन। मैं कलर चेंज कर देता हूँ आपको कि आपको समझे। क्वेश्चन नीचे से शुरू हो रहा है लेकिन उसको समझाने कुछ और बोलना पड़ेगा। आप मेरे को बताओ, मैं ए हूँ आप बी हो बेटा, तो मैं कहता हूँ बेटा मैं ए, ये ऊपर समझना, मैं ए हूँ बेटा, आप बी और एक सी है। ये जो कलर चेंज किया ना ये क्वेश्चन का पार्ट नहीं है, लेकिन जो अपन जहां से शुरू करेंगे उसको समझने, ये समझना जरूरी है बेटा, आप ध्यान से सुनना, इसलिए मैं ऊपर में लिख रहा हूँ। अब मेरे को बताओ बेटा, मैं आपको क्यों पैसा दूंगा, मैं आपको ऑर्डर दे रहा हूँ, सॉरी मैं, मैं ए हूँ आप बी हो, मैं आपको ऑर्डर दे रहा हूँ कि भाई बिल्स ऑफ एक्सचेंज मैंने ड्राफ्ट किया, मैं ड्रॉर हूँ आप ड्रॉई हो, मतलब कोई ना कोई ट्रांजेक्शन पहले हुआ होगा बेटा, है ना, कोई मैंने आपको कोई गुड्स बेचा होगा, कुछ ना कुछ हुआ होगा बेटा। तो सपोज हम मान लेते, मैं आपको भाई क्यों बोलूंगा कि पैसे दो, कोई ट्रांजेक्शन तो हुआ होगा ना पहले, तो अपन मान लेते बेटा कि चलो मैंने आपको सेल किया होगा, हाइपोथेटिकल कोई ना कोई ट्रांजेक्शन हुआ होगा तो सेल किया, क्यों? क्योंकि मैं आपको बोल रहा हूँ पैसे दो, तो पैसे तभी दूंगा जब मैंने आपको कोई बेनिफिट या कोई गुड्स दिया हो, तो मैंने आपको सपोज सेल किया तो मैंने एंट्री पास किया यहाँ पे बेटा बी अकाउंट डेबिट। अच्छे से समझना, अच्छे से समझना बेटा, यार मैंने ना ऊपर से थोड़ा सा शुरू कर दिया, आप कुछ मत करना बेटा, आपके पास जैसे वैसे ही रहने देना, मैं थोड़ा सा ऊपर से शुरू कर रहा हूँ, स्पेस मतलब मेरे को यहाँ से शुरू करना पड़ेगा, जगह नहीं, आप कुछ मत करना, आपने जैसे लिखी उसको वैसे ही रहने देना, फिक्र मत करना, ठीक है। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ date, books of A, books of B, books of C, ठीक है। अब समझो बेटा, तो ये अब मैं दूसरी चीज को बता रहा हूँ, ये ए, ये बी, ये सी, क्वेश्चन नीचे जो लिखा है ना वहीं से शुरू होने वाला, अब आप यहाँ पे ध्यान रखना थोड़ा सा, ए बी सी। अब समझो यहाँ पे, तो मैंने कहा अभी मैं आपको क्यों आपको बोलूंगा कि आप पैसे तो कोई ना कोई ट्रांजेक्शन पहले हुआ होगा ना बेटा, तो वो ट्रांजेक्शन सपोज मैं तो आपको गुड्स या कोई सर्विसेज दिया होगा, सपोज मैंने कोई गुड्स बेचा तो मैंने एंट्री पास किया होगा यहाँ पे B account debit to sales account, यही एंट्री पास किया होगा ना बेटा, B account debit to sales account, ये एंट्री पास किया होगा। अब क्या हुआ, मैं अगर बोलता हूँ कि मैंने सेल किया तो आपने परचेज किए होंगे, तो आपने एंट्री पास की होंगे बेटा इसकी purchase account debit, purchase account debit किससे दिए होंगे बेटा, ए से, मैं ए हूं ना, टू ए अकाउंट, ठीक है, हम दोनों के बीच में ट्रांजैक्शन है, ठीक है। अब अच्छे से समझना, अच्छे से डीप में जाके सोचना, तो मैं आपको क्यों बोलूंगा पैसे, तो भाई मैंने कोई सर्विस या गुड्स दिया होंगे जब भी मैं आपको बोलूंगा बेटा। तो मैंने एंट्री पास किया B account debited to sales account, आपने परचेज किए होंगे purchase account debit to A account.
लेकिन मैं आपको ये कह रहा हूं कि ये अमाउंट जो है आगे जब ये बिल ड्राफ्ट करो तो मैं आपको कह रहा हूं कि ये अमाउंट जेड को दे देना बेटा, जेड को दे देना, भाई Z sorry not Z, C, C को दे देना। अरे भाई मैं सी को देने के लिए क्यों कह रहा हूं, इसका मतलब मैंने सी से कोई ट्रांजेक्शन किया होगा, जब ही मैं बोल रहा हूँ कि सी को दे दो बेटा, तो हो सकता है हाइपोथेटिकल अपन यहाँ पे सिचुएशन क्रिएट करें, हो सकता है कि सी से मैंने कोई परचेस किया होगा, जब भी तो मेरे को सी को पैसे देना तो मैं आपको बोल रहा हूँ कि आप उसको दे दो, है ना, तो मेरा कोई ट्रांजेक्शन सी से जरूर हुआ होगा, तो मैंने कोई गुड्स और सर्विसेज को दिया होगा सपोज, तो मैंने एंट्री पास किया यहाँ पे, मैंने सी से परचेज किया, सो परचेज अकाउंट डेबिट किया होगा टू सी अकाउंट, और सी ने मुझको सेल्स किया होगा तो उसने एंट्री पास किया होगा A account debit to C account, नहीं sorry A account debit to sales account, I am really sorry, A account debit to sales account. तो यहाँ पे ए का बी से भी ट्रांजेक्शन हुआ है पहले और ए का सी से भी हुआ। अब अच्छे समझ, ये बैकग्राउंड हुआ। अब क्या हुआ कि मैंने बिल ड्राफ्ट किया बेटा, और आप बी हो और आप तीनों की बुक्स में एंट्री देखना है, मजे, मजा आएगा क्वेश्चन में, ठीक है। अब तीनों की बुक्स में एंट्री पास करना है, कब की बात है, दो चार दो हजार बीस की बात है बेटा। अब दो चार दो हजार बीस की बात है, आपकी बुक में पहले कहता हूँ। तो आपको मैंने बिल ड्राफ्ट किया, मैं ड्रॉर हूँ, आप ड्रॉई हो, मैं आपने एक्सेप्ट भी करे, मैं ड्रॉर, तो आप अपनी बुक्स में एंट्री पास कर लोगे बेटा, A account debit, A account debit to bills payable account, आप एंट्री पास करोगे। अब आपके पास फिर <clears throat> A account debit to bills payable क्यों, बहुत अच्छे समझेंगे बेटा। देखो आपको क्या लेना देना किसको पे करना है, आप तो ये बोलेंगे भाई कि मैंने यहाँ पे जुबैर खान, सॉरी यहाँ पे कौन है, ए से परचेज किए थे बेटा। अब आपने उसको क्या करे, कैंसिल कर दी, आपने उसको क्या करे, कैंसिल, कैंसिल करा, आपने पहले क्रेडिट करे थे, आपको ए से मतलब है, आपने उससे खरीदे थे, तो उसको कैंसिल करके बिल्स पेबल नई लायबिलिटी क्रिएट कर दी। आपको क्या लेना देना सी से बेटा, तो आप सी को पे करोगे, लेकिन ultimately on the order of A you are paying to C. तो क्या होगा बेटा यहाँ पे कि ड्यू डेट की बात करें जब वो पे करेगा, लेकिन उसको क्या लेना देना, उसको ये मतलब है कि भाई मैंने ए बी से ए से परचेस किया था, मैंने उसको कैंसिल करो, बिल्स पेबल क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, जिसके पास भी रहेगा मैं उसको पे कर दूंगा। तो आप यहाँ पे समझो, आपने पहले क्रेडिट करेंगे बेटा परचेस करते वक्त, और अभी इसको बिल्स पेबल के वक्त डेबिट करके ए के अकाउंट को क्लोज करें। अब मैं आता हूँ बेटा यहाँ पे सी के अकाउंट में। अब मैं सी के अकाउंट में आऊँ बेटा यहाँ पर, तो सी के अकाउंट की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो सी क्या बोलेगा यहाँ पे, सी के अकाउंट की बात करो तो सी को तो बिल मिल रहा है बेटा, तो C will pass entry bills receivable account debit. इस चीज को अच्छे से समझना बेटा, मैंने यहाँ ए, मैं ए हूं, मैंने ड्रॉ हूं, मैं मानता हूं, लेकिन वो बिल जब आपने एक्सेप्ट करके मेरे को नहीं दिए, किसको दिए बेटा, सी को। मैंने ऑर्डर किया कि किसको, तो सी को, सी के पास है, सी बोलेगा बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट। अब आप बोलेंगे टू सी एंट्री पास करेंगे टू ए अकाउंट। अब बच्चों के दिमाग में आएगा सर दिया तो बी ने, आप क्रेडिट कर रहे हो यहाँ पे ए को दिया तो बी ने, आप क्रेडिट, भाई मेरे को बताओ सी को बी से क्या लेना देना। सी तो बोलेगा भैया मैंने ए को पहले बेचा था, उसके बदले में मेरे को बिल मिल गया है, तो बिल रिसीवेबल बी ने दिया बात अलग है, लेकिन क्यों दिया, क्योंकि उसने पहले ए को बेचा था, तो उसने एंट्री पास कर दिया, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट।
टू ए, ए से जो लेना था अब वो हमको मिल गया तो उसको ए को कैंसिल कर दिया और क्या कर दिया, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट टेक आउट। तो मैं हमेशा बोलता हूँ जब टेक्निकल एंट्री ना वो मॉडर्न अप्रोच से होता है, तो ये बिल्स रिसीवेबल ये एसेट है तो ये सी के पास आई है asset, increase in asset debit, तो बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट। ये भी एक एसेट थी, इससे पैसा लेना था राइट टू रिसीव, लेकिन अब ये कैंसिल हो गया बेटा, decrease in asset, decrease in asset, क्योंकि अब वो नहीं मिलेगा, वो अब उसके बदले बिल्स रिसीवेबल में डिक्रीज इन एसेट क्रेडिट। तो देखो यहाँ पे क्रेडिट किया, डोंट से के बोलेगा सर बी ने दिया, बी से उसको कोई मतलब नहीं, ए से ए के ऑर्डर पे हुआ तो ए से उसका कोई ट्रांजैक्शन हुआ था पहले, तो यहाँ पे bills receivable account debit to A account, ठीक है। अब ट्रिकी एंट्रीज है, अब मैं यहाँ पर जाता हूँ बेटा, दिमाग एकदम खुला रखना, मैं जाता हूँ यहाँ पे ए की बुक में। अब मेरे को बताओ बेटा, मेरे को मैंने जो बिल ड्रॉ किया, मैंने ऑर्डर दिया कि बी को बोला कि सी को दे दो। अब मेरे को क्या होगा बेटा, क्योंकि मेरे को यहाँ पे बी को मैंने कभी बेचा होगा तो मेरे को बी से कुछ लेना है, लेकिन ए से मैंने खरीदा था तो ए को कुछ देना है, तो बी से लेना है और सी को, बी से कुछ लेना है और सी को मुझे कुछ देना है बेटा। तो मैंने बी से जो लेना था उसको बोला कि भाई मैं देख, मेरे को तुझसे लेना है और सी को देना है, एक काम कर तो सी को दे दे, तो डायरेक्ट सी को दे दे। तो बेटा बी ने सी को दे दे, वो सी को दे दे मैंने बोला, लेकिन मेरे पास तो वो बिल्स रिसीवेबल आया ही नहीं, वो किसके पास गया बेटा, सी के पास, इसीलिए सी की बुक में बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट हो रहा है, इसीलिए हो रहा है इस केस में, ठीक है। और उसका हिसाब किताब ए से था, उसने डेबिट किया था पहले सेल्स के वक्त, तो उसको क्रेडिट करके कैंसिल कर दिया, उसके बाद बिल्स रिसीवेबल आ गया। अब यहाँ पर ही हो रहा है बेटा, मेरे को बी से कुछ लेना था और सी को कुछ देना था, तो मैंने कहा बेटा यहाँ पे, मैंने क्या कहा यहाँ पे, देख के काम कर भाई बी, मेरे, मेरे को ना देते हुए तो सी को दे दे डायरेक्ट, तो उसने बिल्स रिसीवेबल सी को दिया, मेरे पास आया नहीं, so I can not say bills receivable account debit, वो तो ऑलरेडी सी ने कर लिया बिल्स रिसीवेबल अकाउंट डेबिट, उसको मिला, मेरे पास तो आया भी नहीं बेटा वो, ठीक है। तो क्या हुआ यहाँ पे, तो मगर मेरे को एंट्री तो पास करना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि मेरे ट्रांजेक्शन मेरी बुक्स में तो ये बता रहा है ना कि बी से लेना है और सी को मुझे देना है, तो भाई वो तो अब सेटल हो गया। कैसे सेटल हो गया बेटा, बी ने सी को दे दिया, वो तो सेटल हो गया। तो बी से मुझको जो लेना था, बी से मुझको क्या बेटा लेना था, और सी को मुझको क्या करना था बेटा, वो देना था। तो सी अब क्या, अब इसको समझना, अब वो सी को जो देना था वो मिल गया है ना, बी ने दे दिया उसको बिल्स ऑफ एक्सचेंज, वो मिल गया उसको। तो सी इज द रिसीवर here, तो सी अकाउंट डेबिट, और किसने दिया, बी ने, बी इज गिवर, तो बी अकाउंट क्रेडिट। तो ये हो गया। अब अमाउंट लिख देंगे यहाँ पे दस हजार रुपये, नहीं दस नहीं पाँच है, मैं एंट्री को और एक्सप्लेन करूंगा, छोड़ूंगा नहीं आपको। दस हजार है बेटा, तो दस हजार, दस हजार। अब ये एंट्री को समझना एक ही बुक में, बच्चों को लगना सर ये C account debited to B क्यों करे, क्योंकि सी को मिला तो सी इज द रिसीवर, किसने दिया बी, बी इज गिवर, मेरे इसमें तो बिल्स आया नहीं बेटा। मैं आपको और एंगल से समझाता हूँ आपके पास। अब देखो मेरे को बी से लेना था, राइट टू रिसीव था, एसेट थी, बी से मिल गया, डिक्रीज इन एसेट, वो एसेट थी मिल गया, डिक्रीज इन एसेट क्रेडिट।
सी को देना था, लाइबिलिटी थी, तो उसको दे दिए, तो decrease in liability debit, decrease in liability debit, decrease in asset credit. वो रिसीवर है तो C account debit, who is giver, B, B is giver. मेरे पास तो आई नहीं, मेरे पास आता तो फिर मैं बोलता bills receivable account debit. Okay बच्चों, ठीक है बेटा। अब उसके बाद बस इतना खेल था, लेकिन अगर मैं आपको बेटा ये एंट्री, अगर मैं बच्चों डायरेक्ट ये एंट्री पूछा है, ये एंट्री में अगर आपको डायरेक्ट बोलता तो आपको समझ में नहीं आता, बैकग्राउंड नहीं बोलता तो ये समझ में नहीं आती थी बेटा। तो ये है एडवांस एंट्री, ठीक है। अब क्या होगा, और पॉसिबिलिटी कितने महीने का बिल है बेटा, अब खत्म हो जाएगा, अब, अब उतना नहीं। कितने महीने का बिल है, तीन महीने का, तो तीन महीने की इसकी डेट लो, दो अप्रैल, दो अप्रैल, दो मई, दो जून, दो जुलाई और तीन, पाँच जुलाई, fifth of July, fifth of July twenty twenty, ठीक है, फिफ्थ ऑफ जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी। अब सुनो मेरी बात बेटा, दो पॉसिबिलिटी यहाँ पे, या तो मैच्योर्ड होगा या तो क्या होगा बेटा, आ, या तो मैच्योर्ड, या तो ऑनर होगा, या तो क्या होगा बेटा, डिसऑनर होगा। बल्कि इसके बारे में देखो मैं यहाँ पे लिख के भी दे देता हूँ आपको, when bill is drawn by A on B, on B but favoring C, favoring C मतलब C को देने बोलता, हमारे पास तो आया नहीं, बट फेवरिंग C, ठीक है। अब जूम कर दो उसको थोड़ा सा देख लो, when bill drawn by A on B but favoring C, ठीक है बेटा। अब क्या होगा यहाँ पे मैच्योरिटी के दिन या तो ऑनर होगा बेटा या तो क्या होगा डिसऑनर होगा। मैं दोनों एंगल से बताता हूँ एंट्री, यहाँ पे ऐसे लिख लूं मैं, if honoured on maturity date, अगर ऑनर हुआ तो क्या एंट्री पास होगी, फिर नीचे डिसऑनर की भी बता दूंगा, ठीक है बेटा। अब अब क्या हुआ, अगर ऑनर हुआ, ऑनर हो गया तो कोई दिक्कत ही नहीं बेटा, मेरे को क्या लेना देना, वो बी को बी जाएगा वो आप उसको पैसे दे दोगे, मेरे को क्या लेना देना, मेरे इसमें no transaction, no transaction no entry आप लिख सकते हो बेटा, ठीक है। मुझे क्या लेना देना बेटा, ठीक है। अब आपके ऑनर हो गया तो आप आपके एंट्री पास करो, वो बिल्स पेबल तो उसको आपने पे कर दिए, तो लाइबिलिटी डिस्चार्ज हुई, bills payable account debit, decrease in liability debit, bills payable account debit, how much बेटा, टेन थाउजेंड, टू कैश और बैंक अकाउंट, टू कैश और बैंक अकाउंट टेन थाउजेंड, ठीक है। अब सी का एंट्री पास करेंगे, सी बोलेगा मेरे पास पैसा आ गया, तो कैश और बैंक अकाउंट डेबिट दस हजार रुपए का, और उसके पास से बिल चले जाएगा टू बिल्स रिसीवेबल अकाउंट, ये होगा बेटा अगर ऑनर हुआ तो। अगर डिसऑनर्ड हो गया तो सोचो, तो सोचने में क्या जाता है, खूब सोचो, अपने आप को इतना एक्सपर्ट बना लो बेटा कि बस। If dishonoured on maturity date, If dishonoured on maturity date बेटा। अगर डिसऑनर हो गया बेटा तो वो सी मेरे पास दौड़े दौड़े आएगा, बोलेंगे अरे क्या सर आपने बोले थे बिल तो मैंने ले लिया था बी से, मगर क्या सर आपने बोले थे और वो यहाँ पर बी आपने बोले थे सर उसने तो डिसऑनर कर दिया, तो मेरे को अब सी को देना है और बी से लेना है, तो डिसऑनर बी से लेना है बेटा, तो B account increase in asset, B account debit ten thousand to C account, दोनों में से कोई एक होगा, ये ऑनर होगा या डिसऑनर होगा, ये चीज ख्याल रखना। बी अब बेटा आपने डिसऑनर कर दी तो यू आप क्या करोगे, आप जस्ट रिवर्स करोगे वो एंट्री को, तो ये ओरिजिनल एंट्री थी इसको रिवर्स कर दोगे बेटा, तो आप एंट्री पास करोगे bills payable account debit ten thousand to A account, to A account ten thousand. Okay, अभी सी को तो मिला नहीं बेटा, तो सी भी क्या करेगा, बस वो रिवर्स कर देगा इसकी एंट्री को, bills receivable account debit, sorry reverse करेंगे, A account debit ten thousand to bills receivable account, to bills receivable account ten thousand. Okay, तो ऑनर हुआ तो रिवर्स करा, मगर आपने थोड़ा दिमाग लगाना इसको, मगर यहाँ पर ऐसा रिवर्स में इसको रिवर्स करेंगे, ये ओरिजिनल एंट्री थी, ठीक है बेटा। तो ये एंट्री को मैंने बस यहाँ पे रिवर्स किया जब भी वो डिसऑनर हुआ, इसको यहाँ रिवर्स किया अपन ने, ठीक है। ऑनर हुआ तो या तो ऑनर होगा तो डिसऑनर होगा बेटा, ठीक है। चलिए एक और चीज़ बेटा, यहाँ पर देखो आपने ये क्रेडिट किए थे, इसको डेबिट करके कैंसिल करे, यहाँ पे इसको डेबिट किए थे तो क्रेडिट करके कैंसिल करे थे, बस उसको हमको सी को देना, हमको क्या, हमको सी को देना था और बी से लेना था, तो हमने सी को बोले बी से ले लो, C is receiver, C account debited, B ने दिया बी अकाउंट। आप बोले सर आप तो इन्वॉल्व नहीं थे, आप क्यों इसमें एंट्री पास करो? अरे भैया पुराना हिसाब किताब है ना परचेज सेल का, तो वो उनके अकाउंट्स है ना मेरी बुक्स में B account debit C account credit कर रखा हूँ ना, तो उनको कैंसिल तो करना पड़ेगा, नहीं तो मेरे बुक में हमेशा दिखेगा कि बी से पैसे लेना सी को पैसा देना है, हमेशा दिखेगा, उसको क्लोज तो करना पड़ेगा ना। तो फिर मैंने क्लोज कर दिया उसको, C account debited to B account. Okay चलिए, तो अच्छा क्वेश्चन था ये। तो यहाँ पे अब इजी इजी, अब ये बस थोड़ा ट्रिक ही था, इसके बाद इजी इजी तीन क्वेश्चन है वो हम खत्म करेंगे, बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, ten ten minutes only, not more than ten, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अगर आपको याद है अकाउंटिंग साइकिल आपको कभी साथ नहीं छोड़ने वाली बेटा, हम कभी क्वेश्चन नंबर थर्टीन बेटा, ठीक है। अगर आपको लिखना है तो सब लिख लो प्रॉपर, ठीक है। अब क्या होगा बेटा, अकाउंटिंग साइकिल में देखे थे आप लोग, मैंने कहा था कि आपको बहुत सारी वहाँ पे सब्सिडरी बुक बनाते थे, लेकिन जब आपको बिल्स ऑफ एक्सचेंज क्या होता था पता नहीं था, उस वक्त आपको पता नहीं था कि सर बिल्स रिसीवेबल क्या होता है, बिल्स पेबल क्या होता है। तो हमने आपको बताया था कि जो सब्सिडरी बुक रहती थी वहाँ पे परचेज बुक बनती है, सेल्स बुक बनती है, और परचेज रिटर्न सेल्स रिटर्न, ये चार बुक ही बताया था मैंने आपको अकाउंटिंग प्रोसेस चैप्टर में। क्यों? क्योंकि आप ये बुक्स बहुत सी बनती, बिल्स रिसीवेबल बुक भी बनती, बिल्स पेबल बुक भी बनती सब्सिडरी वाली स्टेज पे जो रिकॉर्डिंग में होता है, ठीक है। लेकिन आपने पिछले चैप्टर में सर क्यों नहीं बात करे, फिर आपने हमने इसलिए नहीं बात करे कि जब आप फैमिलियर नहीं थे बेटा उससे, ठीक है। अभी बहुत मेरे को पीछे जाना पड़ेगा, वो अकाउंटिंग प्रोसेस आप लोग को साइकिल याद होंगी शायद, याद तो होंगी वैसे, ये याद है ना, ठीक है। तो यहाँ पर बेटा ये अपने देखे तो ये sales book, purchase book, sales return, purchase return book, ये था बेटा। लेकिन इसके अलावा भी बुक्स बनती है, और कौन सी बनती है, bills receivable book, bills payable book. तो वो मैं आपको सिखा रहा हूँ क्योंकि आप बिल्स ऑफ एक्सचेंज से आप फेमिलियर हो बेटा। तो दो मिनट बस, ठीक है। तो कहता है कैलकुलेट, अच्छा ये वाला सॉरी, ठीक है, ये फोर्टीन क्वेश्चन में उसने बोला है बिल्स पेबल बुक बनाओ और फिफ्टीन क्वेश्चन में बोला है बिल्स रिसीवेबल बुक बनाओ, ठीक है। फिर मैं वहां बोल दूँ थर्टीन ईजी, उसको अपन कर लेते पहले, फिर फोर्टीन फिफ्टीन में वो ये बुक बनाना है, सिंपल है, पांच मिनट का काम रहेगा। आज वो थर्टीन भी ईजी है, फट से कर लोगे, ठीक है। रिवीजन इतने जो इंटरेस्ट रिबेट करे उसका रिवीजन है बस ये। Calculate interest discount rebate at the rate twelve percent the following cases, चार केस दिए बेटा, ये अपने को कैलकुलेट करना रहेगा, ठीक है। तो चलो एक पॉइंट क्या कह रहा है आपसे, a bill of rupees ten thousand for three month discounted after one month. बड़े अच्छे से समझना बेटा, आफ्टर वन मंथ। तो देखो यहाँ पर बेटा ये है, अच्छे समझना बेटा, पहले मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। कोई बिल था यहाँ पे ड्रॉ करे थे, यहाँ पे, यहाँ पे बिल ड्रॉ करे थे बेटा, और उसकी ये मैच्योरिटी डेट थी, ये मैच्योरिटी डेट कोई होंगी यहाँ पे, वो तीन महीने बाद थी बेटा। तो क्या हुआ, यहाँ पे आ रहा है आपका वन मंथ, ये वन मंथ, अच्छे समझना बेटा, और ये आ रहा है टू मंथ्स। तो यहाँ पे वन मंथ है और फिर ये टू मंथ्स है बेटा। तो यहाँ पे हो क्या रहा है बेटा, यहाँ पे कि वो कहता है कि हमने डिस्काउंट करा है, लेकिन डिस्काउंट आफ्टर वन मंथ, कब कराया बेटा, आफ्टर वन मंथ आपने कराया बेटा, आफ्टर वन मंथ कराया आपने। इसका मतलब बैंक से यहाँ पे डिस्काउंट करा है, बिल तो मेरे पास, सॉरी बिल तो मेरे पास यहाँ आ चुका था, बिल मेरे पास यहाँ आ चुका था बेटा, लेकिन बैंक से मैंने यहाँ डिस्काउंट एक महीने बाद, तो मेरे को बताओ बैंक से जब मैंने एक महीने बाद डिस्काउंट कराया तो बैंक तो मेरे को जो इंटरेस्ट काटेगा यहाँ पे बारह परसेंट सब पे लेना है, वो तीन महीने पे करना चाहिए कैलकुलेट कि दो महीने पे करना चाहिए, आप बताओ। बैंक ने मेरे को मैच्योरिटी के कितने पहले दिया, दो महीने पहले दिया कि तीन महीने पहले, दो महीने पहले दिया। तो बैंक तो इंटरेस्ट मेरे से तीन महीने का चार्ज नहीं कर सकता। मैं बोलूंगा भाई साहब आपसे मैंने दो महीने यहाँ पे ले रहा हूँ, तो दो महीने बाद तो आपको मैच्योरिटी डेट पे मिल ही जाएगा अमाउंट, तो मैं आप मेरे को दो महीने ही पहले दे रहे हो बस आप। अच्छा दो महीने पहले कैसे निकला, आफ्टर वन मंथ, एक महीने के बाद, मतलब दो महीने के पहले ना, तीन महीने का बिल है तो, तो बैंक मेरे को दो महीने पहले ही पैसे दे रहा है मैच्योरिटी के, तो बैंक इंटरेस्ट भी मैक्सिमम कितना ले सकता है बेटा, एक महीने के बाद, मतलब दो महीने के पहले। तो बैंक इंटरेस्ट भी मेरे से कितने ले सकता है, सिर्फ दो महीने का, क्योंकि दो महीने पहले ही दे रहा है बस वो, ठीक है। तो यहाँ पे जब अपन कैलकुलेट करेंगे तो किस तरीके से कैलकुलेट होगा, आ, चलो मैं यहाँ पे लिखा देता हूँ, ये तो एक्सप्लेनेशन के लिए ऊपर बनाया मैंने, ठीक है बेटा। देखो discount for two month only because remaining, remaining period at the time of, लिख लेना बेटा note, at the time of discounting, at the time of discounting is only 2 months. So discount equals to rupees 10,000, 10,000 नहीं बेटा, हाँ 10,000 multiply by 12%, सब में 12% multiply by 2 by 12, तो 10,000 multiply by 12% multiply by 2 by 12, वो आता है हमारा 200 रुपये डिस्काउंट। बस ये निकालना है अपने, ठीक है। बी पॉइंट, ओके, लिख रहे हैं आप लोग, ओके। <clears throat> बी पॉइंट लिखो बेटा आप वहाँ पे, ठीक है। बी पॉइंट में क्या कह रहा है हमसे देखो, a bill for rupees 5000 for 3 month retire 1 month before the due date. अब अच्छे समझना बेटा, ड्यू डेट के एक, ड्यू डेट के एक महीने पहले, एक महीने पहले बेटा अपन उसको रिटायर करें तो एक महीने का अपन रिबेट क्लेम करेंगे, ठीक है। चलो तो उसका अपने को अमाउंट कैलकुलेट करना है, rebate equals to rupees 5000 multiply by 12% multiply by 1 by 12। क्यों 1 बाई 12? एक महीने पहले ही उसने कराया, मैच्योरिटी एक महीने पहले, इसलिए एक महीने 50 रुपीज। सी पॉइंट है ना, सिंपल क्वेश्चन एकदम। <coughs> उसके बाद बेटा आ, यहाँ पे C point, a 3 month bill for rupees 10,000 renew for 2 month on the condition that 30% is paid immediately. अब आपको आता है बेटा, मैं वहाँ लिखा देता हूँ, इसका 30% इमीडिएटली पे करे, मतलब 7,000 रुपये बचा। ये 7,000 रुपये पे अपने को कैलकुलेट करना पड़ेगा 12% दो महीने के टू बाई ट्वेल्व, तो 7,000 multiply by 12% multiply by two by twelve, ये आता है आपका 140। क्यों टू बाई ट्वेल्व? दो महीने का बिल है, 30% पे कर दी तो रिमेनिंग बिल पे इंटरेस्ट लगेगा जो अमाउंट बचा हुआ उस पर, ठीक है। करे ना, कितने करे आपने बेटा, ठीक है। चलो सी पॉइंट लिख लो बेटा, इंटरेस्ट इक्वल्स टू, ऐसे मतलब लिख देता हूँ मैं, रुपीज 10,000 माइनस 3,000, ये 3,000 कितना 30% है, इसलिए ये आप माइनस 30% भी कर सकते हैं, माइनस 30% मल्टीप्लाई बाय कितने परसेंट, 12% मल्टीप्लाई बाय दो महीने का टू बाई ट्वेल्व। देखो कितना आ रहा है, दस हज़ार, थर्टी परसेंट पे कर दिए ना तो माइनस करो उसको वन फोर्टी, वन फोर्टी बेटा जी। मैं ये भी लिख लेता हूँ, इसमें नोट लिखना है तो लिख लो, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, इंटरेस्ट is applicable on the amount being renewed, being renewed rupees 7000, it is 10,000 minus 3000 जो पेड है बेटा, and for the period of extension of extension extension of 2 months, दो महीने का था, ठीक है, okay. Last point now, D point बेटा, ठीक है। डी पॉइंट कहते हैं a bill for a three month bill for rupees five thousand was dishonoured, noting charges were rupees hundred, a bill is being renew for four month. अब समझो बेटा, डिसऑनर हुआ ना, तो ये पाँच हजार रुपये ये और नोटिंग चार्जेस के सौ, तो बेसिकली अपन कैलकुलेट कितने लेना है ड्रॉई से, पाँच हजार एक सौ, तो पाँच हजार एक सौ वो रिन्यू हुआ, तो अपन ने डिसऑनर हो तो अपन ने कंप्लेंट भी कर दी, तो उसके सौ रुपये खर्चा भी आ गया, तो उससे पाँच हजार एक सौ रुपये लेना है अपने को, तो वो नया बिल पाँच हजार एक सौ प्लस इंटरेस्ट। तो कैसे कैलकुलेट करोगे, देखो इंटरेस्ट इक्वल टू 5100, क्यों फाइव थाउजेंड, पाँच हज़ार तो डिसऑनर वो लेंगे नए बिल में, और सौ रुपये जो नोटिंग चार्जेस की भी उससे लेंगे बेटा, तो वो बोल रहे हैं बिल बना लो तो उसमें लेंगे, multiply by twelve percent for four month या बारह महीने, चार महीने दिए, पाँच हज़ार एक सौ multiply by twelve percent multiply by four divided by twelve, तो ये हुआ बेटा आपका दो सौ चार, ठीक है, सिंपल। तो ये क्वेश्चन भी हमारा यहाँ पे खत्म होता है, कुछ भी नहीं, ठीक है। अब मेरी बात अच्छे से समझना, ठीक है। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहा हूँ मैं, bills receivable bills payable book क्या होता है उसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ बेटा, ठीक है। अब मैं आपको पहले उसमें भी लेके जा सकता हूँ, बड़ा सिंपल सी चीज़ होती है बेटा। इफ यू रिमेंबर, यहाँ पर देखो क्या करना है अपने को, bills payable, if you remember कौन सी बुक बेटा, हाँ सब्सिडरी बुक, बड़ी सिंपल है। अब मेरे को कुछ सवालों के जवाब देना। फ्रॉम द फॉलोइंग डिटेल तो Mrs Atul prepare bills payable book banana and explain करना है, सिर्फ बनाना नहीं, एक्सप्लेन पोस्टिंग फ्रॉम इट। तो वो आप रिकॉर्डिंग के बाद अकाउंट में क्या करते बेटा, अपन अकाउंट में क्या करते बच्चों, वहाँ पे पोस्टिंग ही करते हैं। तो बिल्स पेबल बुक होती क्या, पहले इसको समझ लो। आपको परचेज बुक सेल्स बुक पता याद है कि भूल गए सब, credit sale credit purchase goods होना चाहिए था, ठीक है। एनीवेज अब यहाँ पे देखो क्या होता है बेटा, यहाँ पे कि यहाँ पर एक चीज होती है हमारे कि बिल्स पेबल बुक, पहले तो क्या है बिल्स पेबल क्या होता है बेटा, लाइबिलिटी होता है। तो मैंने सोचा यार हमारे कोई एक दो बिल्स पेबल नहीं होते, बहुत सारे बिल्स पेबल होते तो बहुत हेडेक हो जाता है वो। तो अपन क्या करते हैं, बिल्स पेबल एक बुक बनाते बिल्स पेबल बुक में क्या कोई party account debit to bills payable होता है, तो जो भी वो पार्टी है बेटा, जो भी ड्रॉर है, हम लोग ड्रॉई है, अपन ड्रॉई है, अपन बिल्स पेबल वाले, तो अपन ड्रॉई है, तो जो भी ड्रॉर है अपन करते काम करते बिल्स पेबल बुक बनाते, डेट लिखेंगे, ड्रॉर का नाम लिखेंगे और अमाउंट लिख देंगे, ठीक है बेटा। डेट लिखेंगे, आप ड्रॉर का नाम लिखेंगे और अमाउंट लिखेंगे बेटा, और उसकी क्या करेंगे बेटा अपन टोटल करके रख देंगे, और जो भी टोटल वो आएंगी तो आप एंट्री क्या पास करते हो, drawer account debit. For example मैं एक पहला कहता हूँ bill drawn by X for rupees five thousand, क्या एंट्री पास करोगे, X account debited to bills payable, अपन अतुल है बेटा, तो X account debited to bills payable account upon entry pass करेंगे। तो भाई बार बार अपन इससे करने से अच्छा फिर पार्ट, फिर Y L account debited to bills payable, फिर M account debited to bills payable, फिर Z account debited to bills payable. तो मैंने क्या करा, बिल्स पेबल बुक बनाया, उसमें सबके नाम लिखा, अमाउंट लिखा और टोटल करा। जो वो टोटल है कि बार बार बिल्स पेबल अकाउंट को क्रेडिट करता हूँ, पहले पाँच छः चार दस हज़ार से क्रेडिट यहाँ पे कर रहा हूँ बेटा, तो बार बार यहाँ पे क्रेडिट करूंगा मैं, ये party X L M Z ये पार्टी है बेटा, बार बार उनको क्रेडिट कर रहा हूँ मैं कि इसको बिल्स पेबल अकाउंट को, तो मैं एंट्री पास करूँ X account debit to bills payable, L account debit to bills payable, M account debit to bills payable, Z account to bills payable. तो मैंने बोला सर ये बार बार हेडेक से अच्छा बार बार बिल्स पेबल को क्रेडिट करना पड़ता है, एक बिल्स पेबल बुक बना लो, उसमें क्या करो नाम लिखो एक्स एल एम जेड लिखो यहाँ पे पाँच, आप मत लिखो अभी समझा रहा हूँ रफली, छः हज़ार चार हज़ार और ये दस हज़ार, इसकी टोटल करो पाँच छः ग्यारह चार पंद्रह दस पच्चीस हज़ार, ये हो गया बेटा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो मैं बोलता हूँ सर ये बिल्स पेबल बुक की टोटल है, तो बिल्स पेबल अकाउंट का आप एंट्री पास करते तो क्या करते, party drawer account debited to bills payable, तो ये टोटल को आप लेकर चले जाओ बिल्स पेबल अकाउंट में। यहाँ से ये जो बिल्स पेबल बुक है रिकॉर्डिंग स्टेज है बेटा, ये कौन सी स्टेज है बेटा, रिकॉर्डिंग स्टेज पे सब्सिडरी बुक है, सब्सिडरी बुक में ये एक और बुक आपको सिखा रहा हूँ बिल्स पेबल बुक। तो इसको टोटल को लेके चले जाओ बिल्स पेबल बुक में, और ये पार्टी को अपन एक एक पार्टी को जाके आप जो भी डेट का उसको वहां पे क्या कर दो, डेबिट कर दो। तो मैं लिखा के दूंगा अभी सुनो, ये पार्टीज को आप डेबिट कर दो और ये बार बार बिल्स पेबल अकाउंट में ले जाने से अच्छा बिल्स पेबल अकाउंट में एक बार लेके जाओ, टोटल वहां पे लिख दो by amount as per bills payable book twenty five thousand पूरा लिख दो। अगर आप उसका बाइफर्केशन चाहिए अकाउंट में लेजर वाली स्टेप में तो आप बिल्स पेबल बुक में आओ और यहाँ से उसको देख लो, और पार्टी को डेबिट कर रहे हो तो यहाँ से एक एक पार्टी को डेबिट कर दिया आपने, ठीक है, ओके। जैसे सेल्स बुक में होता है ना, पार्टी को डेबिट करते थे एक एक को, सेल्स बुक की टोटल को सेल्स अकाउंट में लेके जाते थे, बस वैसे ही सेल्स का भी क्रेडिट बैलेंस तो वो इनकम है, बिल्स पेबल लाइबिलिटी इसका भी क्रेडिट बैलेंस होता है बेटा। तो एक एक पार्टी को यहाँ से डेबिट करेंगे और बिल्स पेबल अकाउंट में लेके इसकी टोटल लिख देंगे जाके, बस इतना सा है, ठीक है। अब आपको मैं बना देता हूँ, चलो लिखो आप, bills payable book, bills payable book of Messrs Atul, of Messrs Atul, कुछ दिया हुआ है, इसने जनवरी ट्वेंटी के ट्रांजैक्शन दिए तो आप लिख सकते, फॉर मंथली बनाते जनवरी, फिर उसको अपन हर मंथ फिर टोटल लेकर जाते जाते बुक में फॉर जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है। ज़्यादा नहीं, इसको छः सात लाइन की बस बेटा आप ड्रॉ करो, उससे ज़्यादा नहीं।
डेट, वो कौन सी पार्टी है, फिर यहाँ से लेजर में जाता तो लेजर फोलियो नंबर भी लिख सकते हैं बेटा, और अमाउंट। फिर मैं नोट भी लिखा के दूंगा इसके नीचे, डोंट वरी। डेट, पार्टी, ठीक है, वो पार्टी कौन होगा, ड्रॉअर होगा, ठीक है। उसके बाद लेजर फोलियो और अमाउंट, छः सात लाइन का ड्रॉ करेंगे बेटा इसको, ओके। चलो डेट उसने दी यहाँ पे एक एक दस एक सोलह एक दस सोलह पच्चीस, ठीक है, एक है ना, एक एक ही है, ठीक है बेटा, ओके ओके। पार्टी के नाम क्या है, एक्स एल एम और कौन है भाई, जेड। अमाउंट पाँच छः चार दस, पाँच हज़ार, छः हज़ार, चार हज़ार और दस हज़ार, टोटल पच्चीस हज़ार है बेटा, टोटल पच्चीस हज़ार। अब मैंने आपको बताया ये टोटल कहाँ जाएंगी, अभी समझाने बता रहा हूँ, अभी नीचे लिखा के भी दूंगा नोट। टोटल कहाँ जाएंगी बेटा, बिल्स पेबल अकाउंट में। टोटल will go, ये तो मैं नीचे लिखाता हूँ ना, टोटल मैं नीचे लिखा देता हूँ इसको अच्छे से। चलो लिखो अब आप इसके नीचे, ओके। <clears throat> आ, इसको नीचे लिखना आप इसके, ठीक है, लिखो पोस्टिंग, कैसे पोस्टिंग करते हैं इसमें से, date wise, date wise individual party, individual party account will be debited, will be debited, party को डेबिट करते हैं ना बिल्स पेबल में, party drawer account debit to bills payable, तो पार्टी को debit will be debited with the corresponding amount, with the corresponding bill amount. What is corresponding bill amount? ये बेटा एक्स के सामने एक्स को डेबिट करेंगे पाँच से, एल को डेबिट करेंगे छः से, एम को चार से, जेड को दस से, corresponding bill amount and at the end of month total rupees 25,000 will be credited to bills payable account, will be credited to bills payable account. क्या करेंगे बेटा, इसको हम क्रेडिट करेंगे। ओके <clears throat> डन, समझ में आया, सिंपल था, ठीक है। तो अब हमारे लिए आसान है, जब बिल्स पेबल में टोटल ले जाके लिख देते हैं बेटा। अब दूसरा आता है बिल्स रिसीवेबल, नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ईजी है, सिंपल है बेटा, ठीक है, ठीक है। वन आवर ही हुआ है। बिल्स रिसीवेबल बुक बोल रहा है अपने को बनाने, ठीक है, बिल्स रिसीवेबल बुक सिंपल है बेटा। बिल्स रिसीवेबल की एंट्री क्या पास करते, bills receivable account debit to drawee. तो क्या करना, बिल्स रिसीवेबल की टोटल करो, तो जो भी टोटल आती है बिल्स रिसीवेबल को डेबिट करते, तो टोटल बिल्स रिसीवेबल में लेके जाओ, और जो पार्टी के नाम लिखे उन पार्टी को इंडिविजुअल जो करस्पॉन्डिंग है, जैसे यहाँ पे पी को आप क्रेडिट करो छः से, क्यू को आठ से, आर को चार से, एस को बारह हजार से क्रेडिट कर दो बेटा। और बिल्स रिसीवेबल को क्या कर देंगे आप debit, bills receivable to party. लेकिन हम बिल्स रिसीवेबल बार बार डेबिट करना चाहिए कि हमने बुक बना ली, बुक की टोटल आप बिल्स रिसीवेबल में लेकर चले जाते हो, बिल्स रिसीवेबल अकाउंट में लेकर चले जाते हो। तो ये bills receivable book recording stage पे होती है बेटा, और बिल्स रिसीवेबल अकाउंट का होता है लेजर वाली स्टेज में। तो बिल्स रिसीवेबल बुक की टोटल आप अकाउंट में लेके जाते हैं, क्यों? आसानी के लिए। और ये कोई जरूरी होता है बनाना बुक्स? नहीं, हम अपनी सहूलत के लिए सब्सिडरी बुक बनाते हैं। तो आपको लगता है तो बना लो बेटा, बिल्कुल। It's like a purchase book, purchase expense होता है, बिल्स रिसीवेबल एसेट होती है, दोनों के डेबिट बैलेंस होते हैं बेटा। तो परचेज बुक की टोटल परचेज अकाउंट में जाती है डेबिट में, इसी तरह बिल्स रिसीवेबल की बुक बिल्स रिसीवेबल अकाउंट में जाती है टोटल। परचेज जब क्रेडिट में करते तो पर्टिकुलर पार्टी को क्रेडिट होते, तो यहाँ पर ये जो दूसरी पार्टी हमारी जिसने ड्रॉ किए तो बिल ड्रॉन, तो जो दूसरी पार्टी ड्रॉ ही है, तो इनको हम क्या करते हैं बेटा यहाँ पे क्रेडिट करेंगे, ठीक है, ओके। तो बुक बनाना सिंपल। अब आप लिखो यहाँ पे नेक्स्ट पार्ट बेटा, हाँ ठीक है, बिल्स देखो अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए, इंस्टीट्यूट के मटेरियल में नहीं दिए बेटे क्वेश्चंस जो मैं आपको करा रहा हूँ, लेकिन आपको पता रहना चाहिए कि सर ऐसी भी बुक बनती, क्या भरोसा इंस्टीट्यूट का कब एग्जामिनेशन में दे दे। ऑफ मेसर्स हिंदुस्तान, हिंदुस्तान कोई मंथ है मार्च दिख रहा है, मार्च ट्वेंटी, उतनी जगह लगी बेटा जितनी हमको पिछले क्वेश्चन में लगी थी ना उसमें स्पेस, ठीक है। डेट, पार्टी, ये पार्टी कौन देंगे यहाँ पे ड्रॉई, लेजर फुल, यहाँ से लेजर में अमाउंट, इसका भी मैं लिखा दूंगा, जैसे बिल्स पेबल बुक का लिखा के दिया ना, इसका भी लिखा दूंगा बेटा। चलो लिखो डेट क्या है इसकी, छः तेरह अठारह छब्बीस, छः तेरह अठारह छब्बीस, P Q R S, P Q R S amount छः आठ चार बारह, छः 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 आठ चार बारह, टोटल करो कितनी होती छः और आठ, आठ और छः चौदह और चार अठारह बारह, तीस हज़ार हो गए बेटा, थर्टी थाउजेंड टोटल। ठीक है, अब इसके बाद अकोमोडेशन बिल शुरू होने वाला, अपन नेक्स्ट लेक्चर में शुरू करेंगे, डोंट वरी। ठीक है, अब इसके नीचे आप लोग लिख लो बेटा। ओके, इसके नीचे आप लिखेंगे बेटा पोस्टिंग कैसे करते हैं। On the respective dates, dates the above parties account will be credited. Bills receivable account debit to party, तो अकाउंट पार्टी के अकाउंट क्रेडिट करेंगे विद करस्पॉन्डिंग अमाउंट। ठीक है, with the amount of bill and at the end of the month bills receivable account will be debited with total amount, with total amount. क्या है टोटल अमाउंट भी लिख लो, with the total amount that is rupees thirty thousand, that is rupees thirty thousand. Okay done. आज के लिए इतना ही बेटा। तो हमारे क्वेश्चंस खत्म होते हैं, अकोमोडेशन बिल हम लोग नेक्स्ट सेशन में शुरू करेंगे, लेकिन आज होमवर्क ले लो। ठीक है, ओके डन। चलिए आज का होमवर्क ले लेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ भी होमवर्क है बेटा, अब आप करेंगे। ठीक है, उसके बाद सिक्स्थ होमवर्क है, बस सेवेंथ अकोमोडेशन बिल पे मैं आपको सेवेंथ मेरे कराए बात कराऊंगा, ठीक है। मेरे यहाँ पे अकोमोडेशन बिल हो जाए एंड उसके बात करेंगे, ठीक है। सो आज के लिए इतना ही। From next session we will start accommodation bill. Take care, bye bye.